हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे नायरा डिज़ाइन कुर्ती का fitting कैसे करते हैं, जो कि readymade kurti है हमारा, आप देख सकते हैं। और इसको आप अपने साइज में कैसे बनाएंगे ये चीज़ मैं आपको पूरा डिटेल में एक्सप्लेन की हूँ इस वीडियो में, और वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, यह कुर्ती आजकल बहुत ट्रेंड में है, सभी लोग readymade kurti खरीद तो लेते हैं, फिर परफेक्ट fitting नहीं आती है तो फिर दिक्कत होती है। और इसका जो fitting का तरीका है थोड़ा सा नॉर्मल सूट से अलग है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, सिंपली आपको सूट को उल्टा कर लेना है और उल्टा करने के बाद से पहले आपको अपने साइज के हिसाब से इसमें मार्किंग कर लेनी है। तो जैसे छत्तीस साइज चेस्ट का हमें kurti fitting करना है तो यहाँ पर हम छत्तीस का आधा अठारह इंच कर लेंगे। तो यहाँ पे दोनों साइड से आपको मार्जिन मार्किंग कर लेना है कि अठारह के बाद कितना इंच आपका बच रहा है दोनों साइड। तो देखिए यहाँ पर हम अपने fitting के हिसाब से मार्किंग कर लेंगे। तो चेस्ट की मार्किंग हमारी देखिए अठारह इंच पे आ रही है। और अब हम यहाँ पे कमर की मार्किंग करेंगे तो उसमें भी देखिए फ्रेंड्स बत्तीस साइज कमर है, तो यहाँ पर हम उसका हाफ सोलह इंच ले लेंगे। दोनों साइड से मार्जिन आपको बराबर लेना है और एक बार चेक कर लेना है। तो आपको पहले अपनी fitting की मार्किंग कर लेनी है, उसके बाद से आगे का प्रोसेस मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पे मोहरी हम साढ़े पाँच इंच ले रहे हैं और बाजू का जो fitting है उसको भी हम मार्क कर ले रहे हैं यहाँ पे। तो देखिए fitting की मार्किंग कंप्लीट करने के बाद से देखिए यहाँ पर साइड से पिको हुआ है, तो उसको आपको खोलने में थोड़ा सा दिक्कत होता है, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा सा आप उसे कट कर दें ताकि सिलाई निकलने में हमें आसानी हो। तो उसको देखिए कट करने के बाद से अब हम क्या करेंगे, देखिए इस तरह से दोनों साइड से हमारा ओपन हो जाएगा। और अब देखिए आपको सिंपली करना क्या है, चुन्नट को खोल लेना है। और अगर आपका थोड़ा सा fitting करना है, मान लीजिए आपको दोनों साइड से आधा आधा इंच करना है, तो फिर आप कम चून को खोलें और दो प्लेट चढ़ा करके लगा करके उसे सेट कर लें। लेकिन अगर आपका कमर कम है और कुर्ती ओवर साइज है तो इसके लिए मैं आपको बताऊंगी कि पूरे चुन्नट को आप खोल लें और बिल्कुल बराबर से पूरे नीचे का जो एरिया है उसमें फ्रिल बना लें। तो देखिए यहाँ पर हम दोनों पार्ट को अलग कर लिए हैं और अलग करने के बाद से इसमें छोटा छोटा प्लेट डालेंगे। जिस तरह से पहले प्लेट डला हुआ था उस तरह से आपको कर लेना है, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप साइड से थोड़ा सा खोलते हैं और कपड़े को एक के ऊपर एक चढ़ा करके ज़्यादा फ्रिल बना देते हैं साइड में, तो फिर फिनिशिंग अच्छी नहीं आती है। तो इस तरह से अगर आपको कम fitting करना है तो साइड से पाँच सात प्लेट को खोल करके उसको कवर कर लें, नहीं तो फिर आपको कमर ज़्यादा कम करना है तो आप पूरे कुर्ती का जो नीचे का एरिया है उसे निकाल लें और दोबारा से फ्रिल बना लें।
और आपको फ्रिल कितना बनाना है जितना आपका कमर का फिटिंग आ रहा है। तो देखिए जहाँ भी आप कमर का फिटिंग का मार्क किए थे वहाँ से आपको चुन्नट को माप लेना है। और अगर एक्स्ट्रा लगे तो एक दो प्लेट आप और डाल सकते हैं उसमें। और अब देखिए फ्रेंड्स, सीधे साइड दोनों का मिलाते हुए और कमर का जहाँ फिटिंग है वहीं से आपको फ्रिल लगाना स्टार्ट करना है, यानी नीचे वाला पार्ट आपको ज्वाइंट करना है। तो देखिए यहाँ से हम बैक पार्ट में पहले ज्वाइंट कर लिए हैं और दोनों साइड मार्जिन हमारा देखिए यहाँ पे दिख रहा है। मार्जिन के बाद आपको प्लेट को ज्वाइंट करना है। और अब देखिए यहाँ पे फ्रंट पार्ट के लिए भी हम प्लेट बना करके रेडी कर लिए हैं कमर के साइज के हिसाब से, और सेम आइडिया से हम फ्रंट पार्ट में भी इसे ज्वाइंट कर लेंगे। तो सिंपली आपको आधा इंच कपड़ा मार्जिन में दबाते हुए स्टिच करना है। और देखिए फ्रंट पार्ट में भी हम फ्रिल वाले पार्ट को अटैच कर लिए हैं। आप देख सकते हैं चुन्नट में भी बहुत फिनिशिंग आया है। और अब देखिए इसको हम उल्टा करेंगे और उल्टा करने के बाद से जो भी आपका फिटिंग हो, जैसे कि हम पहले फिटिंग की मार्किंग कर लिए थे, उसी के ऊपर आपको सिलाई लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स इसी तरह से naira suit ki fitting होती है। और इस तरीके से आप कितना हो कम साइज में बनाना चाहें तो इसे बहुत ही इजीली बना सकते हैं। तो देखिए जो भी मार्किंग है उसके ऊपर आपको स्टिच कर लेना है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स दोनों पार्ट को एक दूसरे पर बैठाते हुए थोड़ा सा कम से कम एक इंच नीचे तक आपको तिरछे में स्टिच कर लेना है। देखिए आपको ज़्यादा प्लेट वाले पार्ट को नहीं दबाना है, एक इंच नीचे तक आपको बिल्कुल दो पॉइंट कपड़े को लेकर के स्टिच कर लेना है। देखिए इस तरह से। और इसी तरह से हम दूसरे साइड भी स्टिच करेंगे। तो एक साइड की जो फिटिंग की सिलाई है उसे हम लगा लिए हैं। और देखिए फिर दूसरे साइड भी हम थोड़ा सा नीचे की साइड से कपड़े को पकड़ते हुए फिटिंग के ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा सूट बनके कंप्लीट होता है और आप देखेंगे इसका फाइनल लुक बहुत ही अच्छा आया है। तो देखिए फ्रेंड्स फिटिंग बहुत अच्छी आई है, आप देख सकते हैं कितना ओवर साइज कुर्ती था और बनाने के बाद से इसका फिटिंग बहुत अच्छा है। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
दुकान।